Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Institute of Science भारतीय विज्ञान संस्थान की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट पोस्ट के लिए निकाली गई है, जिसमें 85 वैकेंसीज आपकी रहेंगी, जो कि प्रशासनिक सहायक के पदों के लिए वैकेंसी आपकी है। तो इसमें फ्रेंड्स आपके जो एज क्राइटेरिया है, अपर एज वो आपका 26 साल रहेगा, जो कि 7/11/2020 को काउंट होगा। बैचलर डिग्री आपके पास 50% मार्क्स के साथ होनी चाहिए, साथ में कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। और इसके अलावा जो भी आपका मोड ऑफ सिलेक्शन है या फिर आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फीस है, ये सभी डिटेल आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में ही अवेलेबल है। आप कोई भी डिटेल्स को वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं। jobrasta डॉट कॉम का आपको लिंक मिल जाएगा और वहां पर जाकर अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आपको इस पोर्टल पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो यहां पर फ्रेंड्स आपको आपके रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड से लॉगिन करना है। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, मतलब आपने ये फॉर्म नहीं फिल किया है, तो आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक here पर जो है क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शंस पेज आपका ओपन होगा, आपके ब्राउजर से रिलेटेड, वो आपको यहाँ पर चेक करना है और उसके बाद इसको क्लोज आपको कर देना है। तो ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिए, उसके बाद आप इसको क्लोज करेंगे। नीचे है नेम ऑफ द एप्लीकेंट, तो आपका जो भी नाम है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो आपका नाम आप फिल करेंगे। इसके बाद गार्जियन या फिर फादर नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है और इसके बाद आपको एंटर करना है मदर नेम। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी mail ID and mobile number आपको देने हैं और आगे की जो भी कम्युनिकेशन होगी वो आपको इन पर ही मिलेगी। तो मैं अभी सैंपल के तौर पर यहाँ पर नंबर एंटर कर रहा हूँ। आपको आपके जो भी एक्टिव एंड वैलिड नंबर है वो आपको फिल करने हैं। आपकी जो भी मेल आईडी है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे और ये भी एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। तो ये बेसिक सी जानकारी है जो कि आप यहाँ पर फिल करने वाले हैं और इसके बाद आपको यहाँ पर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आपको फिल करना है और उसके बाद आप यहाँ पर इसको सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर या मेल आईडी पर एक ओटीपी आएगी। आप दोनों पर जिसमें भी आपकी ओटीपी आई है वो आप ओटीपी यहाँ पर डालेंगे, उस ओटीपी को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और जो ये कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप इसको एग्री करेंगे और लास्ट में इसको यहाँ से फाइनल सबमिट करेंगे। तो ये बेसिक जानकारी है जो कि आप इस सेक्शन में फिल करने वाले हैं और इसके बाद ही यहाँ से इसको सबमिट करने वाले हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर या लॉगिन आईडी मिल जाएगी और साथ में आपको पासवर्ड मिल जाएगा। आपकी मेल आईडी एंड मोबाइल पर आप उसके थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। अगर ये नहीं मिलता है, थोड़ी देर में आप वेट कर लीजिए, नहीं मिलता है फॉरगेट पर क्लिक कीजिए, आपकी register mail ID and mobile number आप यहाँ पर टाइप कीजिए, कैप्चा कोड डालिए और गेट पासवर्ड कीजिए, आपको जो है पासवर्ड दोबारा से मिल जाएगा और उसके बाद आप सिंपली यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं।
लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड में ऊपर की साइड गो टू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए जो नेक्स्ट स्टेप है ये आपका ओपन हो जाएगा। दोबारा से यहाँ पर प्रोसेसिंग लेगा, इसको आप कंप्लीट होने दें और उसके बाद नीचे आपको क्लोज का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले है पोस्ट सिलेक्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर पोस्ट सेलेक्ट करनी है और उसके बाद आप डिक्लेयर करेंगे कि आपने आपने जो नोटिफिकेशन है वो पढ़ ली है और उसके बाद सेवन नेक्स्ट करेंगे। Second step friends personal details का है, तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, आपका मैरिटल स्टेटस जो भी है वो आप सेलेक्ट करेंगे, आपकी कैटेगरी जनरल है, ओबीसी, एनसीएल है या एससी या एसटी या ईडब्ल्यूएस है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी डीओबी क्या है, तो डेट ऑफ बर्थ के लिए आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद आपका एज काउंट होकर यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर है आपका कॉन्ट्रैक्ट या प्रोजेक्ट एम्प्लॉय, अगर आपने IISc में काम किया है आप यस कर सकते हैं। और इसका यहाँ पर डिटेल्स, कब से आपने स्टार्ट किया, कब जो आपका एंड डेट था वो आपने कंप्लीट किया नहीं है, नो कर सकते हैं। एक्स सर्विसमैन पर्सनल है, यस कर सकते हैं। आपके एक्स सर्विसमैन की स्टार्ट डेट और जो डेट ऑफ सर्विस है वो आपको बतानी है, ड्यूरेशन आपकी आ जाएगी, नहीं है नो कर सकते हैं। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कीजिए। आपको स्क्राइब चाहिए एग्जाम में तो यस या नो कर सकते हैं। नेचर ऑफ डिसेबिलिटी आप यहां बताएंगे और परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आप यहां पर सेलेक्ट करेंगे कि कितनी परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी आपकी है और इससे रिलेटेड आपके पास सर्टिफिकेट भी अवेलेबल होना चाहिए। तो ये आप बेसिक जानकारी है जो कि आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ से सेवन नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है कम्युनिकेशन डिटेल का, ये ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपका जो एड्रेस है वो क्या है वो आप यहाँ फिल करेंगे। तो आपका जो पहला लाइन है और सेकंड लाइन है ये आपकी मैंडेटरी है। आपका एड्रेस छोटा है तो आप दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, बड़ा है तो आप आराम से इसमें एंटर कर पाएंगे। इसके बाद किस स्टेट के आप निवासी हैं वो आपको सेलेक्ट करना है, आपका डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, आपका जो सिटी है वो आपको यहाँ फिल करना है और उसके बाद पिन कोड आप यहाँ पर एंटर करेंगे। यदि फ्रेंड्स आपका कॉरेस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है तो यस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है नो पर क्लिक कीजिए और मैनुअल एंट्री कीजिए और ये सेक्शन भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद है आपकी यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल। तो सबसे पहले देखिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन। अब एसेंशियल के लिए क्वालिफिकेशन आपके पास क्या है वो आपको यहाँ पर देनी होगी। तो आपने जो भी किया हुआ है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद किस कॉलेज या इंस्टीट्यूट से आपने किया है वो आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम देना है तो ये आप यहाँ फिल करेंगे। स्पेशलाइजेशन किसमें है, आपकी जो डिग्री है वो किसमें है तो वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। बाकी ये फ्रेंड्स आपका मैंडेटरी नहीं है, आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका ईयर ऑफ यहाँ पर ज्वाइनिंग का, तो आपने इस कोर्स को कब ज्वाइन किया था तो वो ईयर सेलेक्ट कीजिए, कब आपने इसको पास किया, आपकी परसेंटेज कितनी है वो आपको देना है, ग्रेड आपकी कौन सी है, मतलब कौन सी क्लास आपने इसको पास आउट किया है, फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास, आप यहाँ पर इसे लिख सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी आपकी क्वालिफिकेशन से रिलेटेड आपको देनी होगी।
इसके बाद है यहाँ पर एकेडमिक रिकॉर्ड्स, तो यहाँ पर देखिए आपको जो आपकी मैट्रिकुलेशन की डिटेल है उसको भी फ्रेंड्स यहाँ पर लिखना है, ट्वेल्थ आपकी डिटेल्स को लिखना है या इसके अलावा कोई भी आपके पास अदर डिग्री है वो आपको यहाँ पर देनी होगी। अब यहाँ पर friends excluding the essential qualification, तो यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन को दोबारा से एंटर करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद सेम आपका इंस्टीट्यूट का नाम, आपने यहाँ पर कब कहाँ से या स्कूल से आपने टेंथ पास की है, आपका बोर्ड का नाम क्या है, स्पेशलाइजेशन लिखना चाहे लिखिए, आपने इसको कब ज्वाइन किया था तो आपको ये डेट भी यहाँ पर मेंशन करनी होगी। आपका ईयर ऑफ कंप्लीट आपको देना है, इसको आपको कब कंप्लीट किया था, परसेंटेज ऑफ मार्क्स क्या है आपकी वो आप यहाँ एंटर कर सकते हैं और आपका ग्रेड आप यहाँ पर एक क्लास आपकी बता देंगे। इसके बाद आप इसको ऐड न्यू रो करेंगे। इसके बाद आपकी ट्वेल्थ की डिटेल्स दे सकते हैं। तो आपके जो जो क्वालिफिकेशंस हैं वो आप यहाँ पर फिल करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये है आपके या आपके एक्सपीरियंस का। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है आप इसको ब्लैंक छोड़ दीजिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम, आपकी किस पोजीशन पे आप काम करते थे, डेट ऑफ ज्वाइनिंग और डेट ऑफ लीविंग क्या है, टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कैसी थी, पे स्केल क्या है, ग्रॉस सैलरी आपकी कितनी है वो आपको देनी है, प्रोफेशनल कोई ट्रेनिंग आपने की है उसकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं, मेंबरशिप ऑफ प्रोफेशनल बॉडीज में है तो आप इसमें जानकारी दे सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये है अब आपका कंपलसरी जो कि है प्रोफेशनल रेफरीज के नाम, तो यहाँ पर दो रेफरीज की डिटेल्स आपको देना जरूरी होगा, जिनका नाम, पोजीशन, उनके address, mail ID, mobile number आपको यहाँ पर एंटर करने हैं। तो आप यहाँ पर किन्हीं भी दो व्यक्तियों के जो कि आपका रिलेटिव ना हो, आपका जानकार हो, पड़ोसी हो, दोस्त हो, आपका कलीग हो, आप उनकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। और ये प्रोफेशनल रेफरीज होंगे, मतलब अगर ये काम करते हैं कहीं ऑर्गेनाइजेशन में तो आप उनकी ही यहाँ पर डिटेल्स को मेंशन करेंगे। इसके बाद नीचे है नेचर ऑफ ड्यूटीज़ की जानकारी, तो यहाँ पर नेचर ऑफ ड्यूटीज़ अगर आपके पास अवेलेबल है आप यहाँ पर दे सकते हैं, अपने अचीवमेंट की जानकारी दे सकते हैं और उसके बाद यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी डाटा जो है सक्सेसफुली सेव हो जाएगी, आप इसको ओके करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जैसे आपके पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपका सिग्नेचर, आपका डेट ऑफ बर्थ प्रूफ जिसमें टेंथ की मार्कशीट अपलोड करेंगे, आपका क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट या कास्ट या कैटेगरी सर्टिफिकेट जो कि आप यहाँ अपलोड करेंगे। जैसे कास्ट या कैटेगरी पर आप सेलेक्ट करते हैं तो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है, दो एमबी का साइज आपको यहाँ पर दिया गया है अपलोड करने के लिए। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर बात करें अगर फोटोग्राफ या सिग्नेचर की तो जेपीजी पीएनजी फॉर्मेट में 50 केबी तक आप इनको अपलोड कर सकते हैं। जब फ्रेंड्स आपके यहाँ पर डाटा या फाइल अपलोड हो जाएगी आपको लिंक मिल जाएंगे, आप इन पर क्लिक करके आपकी फाइल चेक कर सकते हैं वो अपलोड हुई है या नहीं हुई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, अगर आप यहाँ पर पहले से कार्यरत हैं और आपको अगर एनओसी देनी होगी तो आप यहाँ पर उसको अपलोड करेंगे।
इसके बाद है आपका टेस्ट सिटी, तो आपको यहाँ पर टेस्ट सिटी की जो लिस्ट है वो दी गई है। आपको जो ये लिस्ट है इसमें से ही आपका जो एग्जाम सेंटर्स हैं वो आपको चूज करने होंगे। अब आपको यहाँ पर तीन सेंटर्स चूज करने हैं जो कि आप चूज कर लेंगे। आपको अमाउंट ऑफ फीस मिल जाती है। इसके बाद डिक्लेयर करेंगे, यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको एग्री करेंगे और यहाँ से प्रीव्यू चेक करेंगे। प्रीव्यू चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कोई गलती कर दी है आप उसको सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई गलती नहीं है तो ही आप यहाँ से इसको सबमिट करने वाले हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग, ये तीन ऑप्शन जो मैं आपसे कह रहा हूँ इनमें से ही आपको पेमेंट करना है। अदर ऑप्शन को आप छोड़ दीजिए। और इंटरनेट बैंकिंग में फ्रेंड्स अपने बैंक को सेलेक्ट कीजिए, डेबिट कार्ड के लिए अपने कार्ड की डिटेल्स को फिल कीजिए, मेक पेमेंट पर क्लिक कीजिए और अपना पेमेंट कंफर्म होने के बाद अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास आप रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और जैसे ही फॉर्म आपका कंप्लीट होगा आप इसका फाइनल प्रिंट आउट निकाल पाएंगे और आपको फाइनल सबमिट का मैसेज भी आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसी है आपके Indian Institute of Science की, इसकी वैकेंसी के फॉर्म फिलअप के बारे में हमने इस वीडियो में बात की है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.